हम अंजनी सुत बजरंग वली की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समाने जिन्हे स्रीराम भुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम अंजने सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनमार, तुम तो हूँ बड़े बले मार गौतमर सी निशाप दिया था माता अंजनी को, कहने लगे कि तुम कुमारी माता बन जाओ बोली अंजनी रिस्वरिये मैं होने ना दूँगी, अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखूना मैं ये होगा कैसे, जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया, छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इस से आगे तुम्हें बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं, हम कता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान, तुम्तो हो बड़ बल्यवान हे राम भक्ति हनुमान, तुम्तो हो बड़ बल्यवान मोहनी रूप जो विष्णों जी ने भोले को दिख लाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़ आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतम रिसी का साह कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम भेग ये आपका तो यू व्यरत न जाएगा काम रिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझको बाहर ना याना बंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लगे भोले है देवी हमें लगी है प्यार पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खार अपने कान को इस छितर के पास मिलाओ तुम बिना तच्छिडा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम गुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बल्वान तुम तो हो बड़े बल्वान बोली अंजनी हे जोगी ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसिगाउ तमने दिया कहने लगे के हे अंजनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ा बीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमार मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई वरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं तमकता सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार पवन के जरिये कान से होकर ये है गर्ब में आये इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाए इन्तु गर्ब में पड़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बल्वा बोले जी ने जैसा कहा था रखा नाम हनुमा देखके एक दिन आसवान में लटक रहा बल्ला उड़कर पहुच गए बजरंगी ऐसा किया कमा समझ के भल वो सुर्य देव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है बाई भरत समान जिन्हे स्वी राम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान सुर्य देव को जो निगला तो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल हो एक त्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सूर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंड्र देव ने वच्च लिया है तां वच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही रामभक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्यवान ही रामभक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्यवान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया बेग को रो सास भी लेना सब का फिर तो हो गया था दुसर वाज प्रम्हाजी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रम्हाजी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान अवन देव ने ब्रम्हाजी की लिंतीली है मान वज्ड देह का ब्रम्हाजी ने दिया उन्हें वर्दान सूर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आए रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलमान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलमान किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाए राजा दसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरा खुसी मनाए नगरी सारी हो रहे मंगलगा भोले बाल रूपी दर सन रामक चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी वाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारिया योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिड़ी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुरसोतम स्रीराम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं भोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया भोले राम ये बानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्री राम लेकिन खेल दिखाकर भोले कर गए है प्रस्था माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते है पावन कथा सुनाते है बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार राजा तस रथने फिर तो है वानर कई मगाए माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजा ने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किन्धा वानर राज सुक्रिवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाओ अब तुम जाओ हनुमान हम बनवास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह वरस को सिरी राम जब आए हैं वनवास बलिवद करके सुग्रियों से फिर किये मित्रता खाँ सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया हैं फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छेका कर दिया काम तमाओ सोने की लंका गुजला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़े बलवा हे राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़े बलवा बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई डटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाल और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योत ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभु ने भाई बत लाएं राम प्रभु तुम्हें कुस हो करके गले लगाते हैं पावन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़े बल्यान हे राम भत्य हनुमा तुम तो हो बड़ बल्वा लंका विजय कर लोट सभी जब योध्या आते है सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे है मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला ता तो तले चबाई है लंका पती विभी सन ने फिर कह दी ऐसी बाद तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाद इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए है क्या हिरते में तेरे भी सी आराम समाए है फाड के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं पाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं तेराम भव के हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यों वीरों के है वीर ये अपने माँ बीर हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यों राम भक्त है बड़े निराले गुले और बलकी खाँ स्री रॉम की आग्या चासत पालन है करते भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया सोनोटिक चैनल सुने का जो भी इस गाथा को होंगे काम सब्रों वोजी सुरेस से लाखों भक्त भिसीस जुकाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़वान ए राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़े बर्या